Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ अरबी की कतली की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही मज़े की बनती है। आप इसे लंच बॉक्स में ले जा सकते हैं, रोटी पराठे के साथ खाएँ, बहुत ही मज़े की लगती हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए ये अरबी ली है 300 ग्राम के करीब ये अरबी है और इस अरबी को धो करके रखा था मैंने। अब ये थोड़ी सी ड्राई हो गई है तो इसको मैं छील लेती हूँ। छील करके हम इसको एक बार और वॉश कर लेंगे। छीलने के लिए आपको क्या करना है, हाथों पे अच्छे से ऑयल लगा लेना है, जिससे आपके हाथों में इससे जो होने वाली खुजली होती है वो ना हो। तो आप हाथों पे सरसों का ऑयल लगा लें अच्छी तरीके से और उसके बाद फिर आप इसे छील लें तो आपके हाथों में बिल्कुल भी खुजली नहीं होगी। तो ये टिप है अरबी को छीलने का। तो यहाँ पे देखिए अरबी को मैंने छील लिया है। इस तरीके से बाकी की अरबी को छील लेंगे और छीलने के बाद अरबी को हम वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पे अरबी को मैंने एक बार और अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसके हम छोटे छोटे टुकड़ों में कतली कट कर लेंगे। तो जैसे हम आलू की कतली बनाते हैं वैसे ही मोटे मोटे इसके टुकड़े कट करेंगे। बिल्कुल हम इसके टुकड़े कट कर लेंगे और बहुत ज़्यादा पतले नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा मोटे नहीं करेंगे, मीडियम सी थिकनेस के हम इसके स्लाइस काट करके तैयार कर लेंगे। ये हमने यहाँ पे सारी कतली काट करके तैयार कर ली है। इसके बाद हम प्रेशर कुकर ले रहे हैं एक, इसके अंदर एक सर्विंग स्पून ऑयल डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। ये मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, मस्टर्ड ऑयल में ये इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर आपको आधा छोटी चम्मच अजवाइन, आधा छोटी चम्मच जीरा डालना है, हींग डालनी है थोड़ी सी और उसके बाद मैंने इसमें प्याज डाल दी है। प्याज डालने के बाद प्याज को अच्छी तरीके से ब्राउन कर लेंगे। तो यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने इसमें डाला है। इसके बाद अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे एक चम्मच भर के और इस अदरक लहसुन की पेस्ट को भी अच्छी तरीके से भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के लाल मिर्ची का पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर वन फोर्थ टीस्पून और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। के बराबर नमक डाला है मैंने और थोड़ा सा पानी डाल करके अब इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो मसाले को बहुत अच्छे से भून लेना है। ये मसाला यहाँ पे अच्छी तरीके से भुन गया है। अब इसके अंदर हम अरबी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए अरबी को ऐड कर दिया। अरबी को एक से डेढ़ मिनट चलाते हुए भून लेंगे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करके। तो यहाँ पे इसको अच्छी तरीके से आपको भूनना है। अरबी हमारी अच्छी तरीके से भुन गई है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। आधा कप के बराबर पानी डाल करके मैं इसको पकने के लिए रख दूँगी। इसमें चार विसिल लगा लूँगी मीडियम हाई फ्लेम पे और उसके बाद इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी अरबी की सब्ज़ी, Arbi ki Katli बन के रेडी है। ये देखिए हल्की सी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनती है। आप चाहें तो थोड़ी सी ग्रेवी और बढ़ा सकते हैं या फिर हल्का सा ड्राई भी कर सकते हैं। यहाँ पे अरबी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अरबी की सब्ज़ी रेडी हो गई है। आप इसे रोटी, पराठे, पूरी के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े की सब्ज़ी बनती है। तो आप इस सब्ज़ी की रेसिपी को ट्राई करें।
थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर आधा छोटी चम्मच डाल दिया है। अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। तो अभी मैं आपको इसे डिश आउट करके दिखा देती हूँ। गरम Arbi ki Katli को आप पूरी पराठे के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े की लगती है। आप इस रेसिपी को इस तरीके से बनाएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching this video.